देश में बढ़ती महंगाई को लेकर कॉंग्रेस ने आज राजस्तान के जैपूर में महारैली का अवान किया है इस महारैली में राहूल गांधी के साथ प्रियांका गांधी भी मंच पर मौजूद रहेगी और कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के रहने की भी आशंका जटाए चारी है बताया जा रहा है कि इस महारैली में राहूल गांधी के अध्यक्ष पर्द पर वापसी को लेकर ताज़ पोशी की तैयारी भी कि जा रही है तो आईए जानते हैं इस ख़बर को और दिस्तार में राजस्तान में लगे पोस्टर बैनर और अख़बारों में राहुल गांधी की तस्वीरों को खास तवज्जो दी गई है इस मौके पर कॉंग्रस किसान महंगाई जैसे मुद्दो पर सरकार को गेरने की तयारी में है इस रैली में देश भर से पार्टी कारकरता और अने प्रमुख नेता भाग लेंगे कॉंग्रस महासचीव एवं राजस्थान के प्रभारी अजय माकन ने कल कहा कि यह एक राष्ट्रिय रैली है जिसमें अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री पर्व मुख्यमंत्री कॉंग्रस नेता राहुल गांधी और प्रियांका गांधी भी शामिल होंगे हाला कि कॉंग्रस अध्यक्ष सोनिया गांधी इस रैली में आएं गिया नहीं या अभी स्पष्ट नहीं है महारैली के लिए कॉंग्रस के तमाम दिगजनेता शनिवार शाम को ही जैपुर पहुँच गये हैं जैपुर शहर की प्रमुक सडक चौराहे पर पोस्टर और बैनर लगा दिये गए हैं ज्यादतर पोस्टरों में कॉंग्रस सांसद राहुल गांधी को प्रमुकता से जगा दी गई है इन पोस्टर पर कॉंग्रस अध्यक्ष सोनिया गांधी कॉंग्रस महासचीव प्रियांका गांधी और संगटन महासचीव केस वेनु गुपाल राजी के मुख्य मंतरी अशोग गैलोत प्रदेश प्रभारी अजय माकन और प्रदेश अध्यक्ष गोविन सिंग डटोसरा की फोटोज है हाला की खास बात यहा है कि इन में राहुल गांधी की फोटो को प्रमुकता दी गई है और वहर पोस्टर के केंदर में है कॉंगर्स की इसरेली को महंगाई के साथ-साथ केंदर की नरेंदर मोधी सरकार के खिलाफ पार्टी के बड़े हमले के रूप में देखा जा रहा है ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें एबी न्यूज और अगर आपको हमारे ये विडियो पसंद आये हो तो इसे लाइक शेयर करें और हमारे चानल को सब्स्क्राइब करना नाब हो